हमेशा पड़ते एक दिन जिन्दगी में जीने के लिए बहतर रहना चाहिए और जिन्दगी में हमेशा सच भावनार करके जीना चाहिए और आगे हमेशा बढ़ना चाहिए और हमेशा करीबाँ लोग की सिवा करनी चाहिए और गौ मता को बचाना चाहिए जिन्दगी में जीना है तो जीपर के जीना है और पेड़ पोदे बहुत ज़्यादा लगाना है क्योंकि जहाँ पर पेड़ पोदे ज़्यादा रहेंगे वहाँ पर भूद खुशियाली रहेगा और जहाँ पर पेड़ पोदे नहीं रहेंगे वहाँ पर बहुत ज़्यादा तापमान रहेगा और अभी से भारत को चमकाना है देश को आगे मढ़ाना है और हमेशा जिन्दगी में सपलता पानी है क्योंकि जैसा जैसा कारे करेंगे वैसा ही फल मिलने वाला है लगाशाना है गर-गर में रकना है अभी अभी है नारा पूरे राजसान में चलाना है पूरे भारत में गहु रहया करनी है पड़ते घरोंके इंदर गॉल 지방 होनी बहुत जरूरी है गाई का दूद दूद से देई बनता है देई से मखन बनता है मखन से गी बनता है और जिंदगी में सब्वलता पाने के लिए गाई का जो गोमुत्र रहता है जहां रहेगी गाई वहां पर रहेगी लक्षमी का चारो धाम और गाईयों के अंदर चारो तेटीसीजार देवी देवताओं का वास रहता है और जहां पर गाईयों रहेगी वहां पर उसका सब कुछ इंसानों के लिए बहुत अच्छा है दूद्ध जब जो इनसान गाई को रहेगा दूद्ध मिलने वाला है और जो गोमुत्र है उन से जहां जहां पर भी डालेंगे वहां पर अच्छी जगा बन जाएगी और उसके बाद में होता है गोबर जहां पर आप साग सब्जी और फसले बोते हैं वहां पर गोबर डालेंगे तब वहां पर बहुत पैदावाद ज़्यादा बुड़ने वाली है चोटी जमीनों के अंदर भी ज़्यादा फसल बुड़ने वाली है और भारत को हमेशा आगे बढ़ाना है आतम निर्वर सबको बनाना है जिन्दगी में प्रेम से जीना है संसकारक से हमेशा सीखना है जिन्दगी में सफलता पाने के लिए बहुत कटिनाया का सामना करना पड़ेगा जो इंसान रात दिन मैनत करेगा वो हमेशा सबसे आगे रहेगा सांती से रहेगा वो हमेशा जिन्दगी में चहरा चमकेगा जो नपरत फ्यलाएगा उसके परिवार के अंदर नपरत फ्यलने वाली वापिस शुरू होने वाली है जैसा करम करोगे परिवार में वैसा ही फल मिलने वाला है और हमेशा अभी का समय बहुत खराब चल रहा है इसलिए हम हमेशा एडवास वीडियो बना देते हैं जिस इंसानों के पास में जमीन है वो इंसान आसे ही चार पॉंच गयां का कारोबार कीजिए दूद दूद बेच सकते हैं नई बेच सकते हैं और उसका गी भी बेच सकते हैं और उसका गोबर भी बेच सकते हैं तो उसके एंदर बहुत अच्छी कमाई आने वाली है और गोगर्ड खेतों के एंदर डालागर सागसब्जी पैदावार कर सकते हैं पड़ते गरों के अंदर सोला सिस्टम लगाना है भारत को रोसन करना है गर-गर में सोला सिस्टम लगाना है भारत को रोसन करना है जहां पर सांती वहां पर हमेशा प्रेम प्यार से रहने वाले हैं और जहां पर नपरत हैं वहाँ पर कभी भी प्रेम से नहीं रह सकेंगे और हम हमेशा एड़ोंस वीडियो बना देते हैं जीओ और जीनने दो प्रेम से जीनने दो और हमेशा प्रेम से परिवार के अंदर रहना सीखो समाज के अंदर अच्छा कारिय करना सीखो भारत को आगे बढ़ाने की सोच उचा रखो देश विद्वसा में भारत का डंका बजाना है भारत को रोसन करना है और भारत के अंदर ये गुन्डा गर्दी चल रही है उसको बंद कराना है जो उसका परिवार का वो इंसान नहीं है तो वो देश का क्या इंसान हो सकता है ये आजकल ये देश विरोधी रोडों के उपर पत्तर फेरना रोडों के उपर टाइड जला कर हंगामा करना प्रणों के अंदर आग लगाना ऐसे इंसानों से चार कदम दूर रहना है ऐसे इंसानों को वापिस सबग सिखाना है क्योंकि ये नहीं तो ये घर के हैं नहीं परिवार के हैं नहीं तो देश के हैं ये देश विरोधी हैं ऐसे लोगों से बात करना भी वेकार हैं ऐसे लोगों को वापिस जवाब देना ही पड़ेगा दपरत फेलाने वाले इंसानों से चार कदम दोरी रहना पड़ेगा आतम निर्वर सब को बनाई पड़ेगा क्यांकि जहां पर हरियारी रहेगी वहां पर खुसियारी रहेगी और हमेशा उदर गर्मी भी बहुत कमी रहेगी नहीं तो ऐसी का काम पड़ेगा नहीं कुलर का पड़ेगा जितना आप कुलर के अंदर पानी डालते हैं जितना आप कुकर के अंदर पानी डालते हैं वही पानी पड़ते एक दिन पेड़ कोदो के अंदर डालेंगे तब चारां तरप आपको हरियाली दिखागी और जब चा सोच विचार अच्छा रहेगा और आपकी आँखे अच्छी रहेगी तो आपके जिन्दगी में आप सो सालों तक सबको देख सकते हैं और यदि आप पेड़ पोदे सब जला कर राक कर देंगे तब आपको आखा की रोस्ली भी कम हो जाईगी चाराओं तरफ गर्मी ही गर्मी बिलने वाली है और आपको परेषान करने वाली है और जब जो इंसान कुलर के अंदर रहेगा उसको फानी के अंदर बर्वाद होना पड़ेगा और जो इनसान ऐसी के अंदर रहेगा उसके सरीर में ऐसी के अंदर रहेगा उसके सरीर के अंदर हड़ियां और नसा फूल फूलने वाली हैं और उस ऐसे लोगों को बड़ी बड़ी बिमारियां लगने वाली हैं क्योंकि जो इंसान ज़्यादा ऐसी में रहता है उसकी नसा फूल जाती है और नसा फूल जाने के बार में चाहे सस जैसा आप खान पांड रहेंगे, जैसा आपका आचार विच्छा रहेगा, जैसा ही आपके सरीर बनने वाला रहेगा, आपकी सोच बदलो, आपके परिवार में साथ रहना सीखो, परिवार का साथ रहना सीखो, तब ही आप जिन्दगी में सफन बने सको के, नहीं तो आप जि किसी का पैसा घाना नहीं किसी का कारोबार में धका मुक्यी का कारे करना नहीं. सब का सबका आप सबलता पाने के लिए बहुत कठीनायां करनी पड़ेगी तभी आप लोगों की जिन्दगी में आगे बढ़ भाएंगे आप जितने इंसाना का प्रेम प्यार से आगे बढ़ेंगे उतना ही आप पुद आगे बढ़ेंगे और यदि आप किसी दूसरा का गुरुप्तो करेंगे तो आप लोगों खबी दुरुप्तो कोने वाला हैं और एक बात बोलना चाता हूँ पानी को गुंद गुंद बचाना है भारत को आगे बढ़ाना है और वर्सात का पानी पानी के डंक में इक्टा करना है साल पर होई पानी पीना है आपके बिमारी है सब दूर भागेगी रोग से आप निरोग रहेंगे आपके कोई भी बिमारी नहीं रहेगी और जब आप और साथ का साल पर पानी पिएंगे आपकी सभी बिमारिया नश्ट होने वाली हैं और आप आपकी सफलता पास सकेंगे और जीवन में आप आगे बढ़ सकेंगे और हम हमेशा बोल देते हैं क्योंकि रुपाराम भौलाल यूट्यूब चैनल हमेशा देखिए लाइक कीजिए कम से कम 25-30 लोगों को सेर कीजिए क्योंकि हमारा बहुत सारे वीडियो सभी तरह का है आप अंदर जाएए क्रॉम के अंदर और रुपाराम भौलाल ओपन कीजिए और जो आपके वीडियो पसंद है आप देख सकते हैं पड़ते एक टाइप का हमारे यूट्यूब चैनल के माधियम से सभी टाइप का वीडियो एवाई लेवल है जिन्दगी जीने के लिए जिन्दगी में सफलता पाने के लिए और 16 शिचम हर घर में रहना बहुत जरूरी है रोशनी रखना बहुत जरूरी है एक बार पैसा क आप चार विच्छा रखोगे वैसा ही फुल मिलने वाला है आपकी सोच बदलो तभी आप सब कुछ बदल सकेंगे नहीं तो आप पिछे रह जाएंगे हमेसा हमेसा सबी भया और बैनों का साथ देना चाहिए और जो बिगड़े हुए लोग है उनसे चार कदम दूर रहना ह है आज की ये जवानी है लाइफ पिस्टेल के चकर में सबी लोग गली गली में गुमते हैं ऐसे ही फाल्टू के चकर काड़ते हैं और ऐसे अभी रहना नहीं है कुछ इनकुछ कारिय करना है भारत में आगे बढ़ना है और हमेसा कारिय सबलता पानी है और देश के अंदर नाम रोशन करना है इसलिए बोलता हूं 99% लोग इनसानों को बरबात करने में लगे हैं और 1% ही लोगों को सफलता पाने के लिए इनसान अभी बाकी है इसलिए आपको बोलता हूं सब की सुनना करनी अपने मन की क्योंकि ये दुनिया दारी हैं ये सब जलतवाई हैं क्यों कि हमेसा हमेसा जैसे निम्गे पते खाओगे तो आपका सरीर रोग से मुख्थ होगा और यदि आप बहुत ज़्यादा मिटाई खाएंगे तो आपके सरीर में बिमारिया आनी सुरू हो जाएगी इसलिए हम हमेसा बोलते हैं जैसा सक्कर मुँ में डालते हैं मुँ मिटा होता है उसी तरह का बोलना सीखो पेट को हमेसा तोड़ा खाली रखना सीखो और पाओं को हमेसा गरम रखना सीखो परेम प्यार से रहना सीखो जिन्दगी में सभी लोगों को जीने और कारिय सब्रता पाने के लिए सहयोग करोगे तबी आपका नाम रोसन रहेगा और नफरत खलाओगे तो तुमारी ओलाद ही आपको धोका देने वाली हैं आज कल विए पी आधियान में में बहुत सारे देखे हैं क्योंकि वो बड़े बड़े लोग विए पी लोग पैसे के गमंड में बात भी पराइवार से करने के लिए लाइक नहीं हैं और ऐसे मेने बहुत सारे देखे हैं क्या कि जहां पर पैसा ज़्यादा हो जाता है वहां पर गमंड बहुत ज़्यादा हो जाता है और इनसान को इनसानियत से नहीं सोचते हैं और इनसानों की साहिता नहीं करते हैं अपने गमंड के चकर में गुमते रहते हैं और ऐसे इनसान पैसाँ के चकर में चला गया, वो इंसान गमड में होने वाला है, और गमड इंसानों से चार कदम दूर रहता हूं, और हम हमेशा संसकार के अंदर जीवन में जीना चाहते हैं, मान मरियादा से, जिंदगी में सफलता पाने के लिए, हम हमेशा एडवांस वीडियो बनाते हैं हमेशा जिन्दगी में जिन्ने की सोच अच्छी रखना सीखो और अपने परिवार में माता पिता की हमेशा सिवा करनी सीखो क्योंकि भारत के अंदर ये ग्रुप्योब हो रहा है माता पिता से बोलने के लिए भी लड़के लड़की रड़ी नहीं और दूसरों के लाव स्टोर्डी के चक्र में गली गली में गुमते रहते हैं लव स्टोरिजी के अंदर जाना नहीं है, परिवार के अंदर रहना है और जिंदगी में हमेशा सफलता पानी है क्योंकि आज कल के ये लोग पैसा के गमन्ड में लाइप स्टेल में जाते हैं पुरे परिवार को बरबात करते हैं बाद में पैसों के लिए भीक मांगते हैं, ऐसे लोगों से चार कदम दूर रहना हैं, क्योंकि भगवान ने इनसों को इतना सुंदर सरीर दिया है, वो भी मुप्थ में दिया है, इसलिए इनसान गमंड करता है, और जब सरीर के अंदर कुछ भी खराबी आती है, रोग लग बिमारी लग जाती है, तब वो भगवान को याद करता है, क्योंकि इनसान सिर्फ बहुत सिर्फ अपने गमंड में रहता है, इनसान जब अरब पती हो जाता है, बड़ी बड़ी बाते करता है, और जब वो एक्सिलेंट हो जाता है, तब उसको महसूस होता है, कि मैंने तो बहुत लोगों का खुन पिया है और बाद में उसका गमंड थोड़ा कम हो जाता है बाद में दूसरों से बात करना सुरू करता है पहले ओ दूसरों से नफरत करता रहता है ऐसे मैं बोल देता हूँ चाहे तेरा पेसा तुमारे घर तक है घर से बार किसी को गमंड तो पांच मिनिट भी लगने वाला नहीं है क्योंकि हमेशा इंसान को इंसानियत्या से जीना सीखो मान मर्यादा से रहना सीखो अपने मात पिता की सेवा करनी सीखो जिंदगी में हमेशा सफलता पारने के लिए धेरिये से जीना सीखो और हम हमेशा हमेशा रात दिन मैनत कर भारत को रोसन करना है और सबका साथ सबका विकास परियावरन वातावरन को अच्छे करना है और जलवायू को भी अच्छा करना है और हरियाली भूत भारत में लानी है और पैदावर भूत जादा करनी है प्रेम प्यारे से जीना है भारत का नाम रोसन करना है वर्ड के अंधिर नाम का डंका वजाना है, भारत को वर्ड के अंदर नमर एक पे लाना है, जीवन में हमेसा फ्रेम प्यार से जीना है, नफरत कभी फ्हलाना नहीं है, जो इनसान नफरत खेलाता है उनसे कभी भी बात भी ने करना है क्योंकि जैसा देस वैसा वैस ऐसे इनसानों से चार कदम दूर रहना है जैसा खान पान वैसा आचार विचार इसलिए बोलता हूँ आतम निर्वर बनना सिखो सब कारिय करना सिखो एक इंसान के सामने कोई भी ऐसा कारिय नहीं है जो इंसान नहीं कर सकता है बड़े बड़े कठीनायों का कारिय भी इंसान कर सकता है क्योंकि इंसान अपने गमड़ के पिछे इंसान पिछे रह जाता है गमड़ के अंदर कभी जीना नहीं है हमेशा संसकार के अंदर जीना है और हमेशा आगे बढ़ना है भारत और वल्ड के अंदर नाम रोशन करना है रुपाराम गौलाल यूट्यूब चैनल देखना है तभी आप लोगों का जीवन में जीने की सोच अच्छी रह सकती है क्योंकि हम हमेशा एडवास आइडिया आप लोगों तक वीडियो बना देते हैं इसलिए मैं मेरे परिवार की तरफ से और मेरे अच्छी भावना की और मेरे दिल की साफ भावना से मैं इंडीन आर्मी और पुलिस डिपार्मेंट को में सेलिट करता हूँ और मैं इंडीन आर्मी या पुलिस डिपार्मेंट के अंदर जॉइन्ट होना चाता हूँ कर पया करके मेरा आप साथ दे और मेरे को देश की सिवा करनी है क्योंकि मेरे को पैसों के उपर कोई इच्छा नहीं है क्योंकि पैसों से मैं चार कदम दूर रहना चाहता हूं और जिन्दगी में सपलता पाने के लिए देश को आगे बढ़ाना है भारत का डंका आगे और बढ़ाना है और हमेशा हमेशा चाही हिंदू हो चाही मुस्लिम हो हिंदू मुस्लिम इस साही आपस में भाई भाई प्रेम प्यार से जीना सीखो भारत के अंदर प्रेम प्यार से रहना सीखो देश के अंदर सांथी रखना सीखो भारत का नाम रोशन करना सीखो और अपने अपने धर्मों का कारिय करना सीखो किसी के भी धर्मों का गुर्पों नहीं करना है और हमेशा हम हमेशा जे सिरी राम हर हर महादेव जे बजरनपदी, जे श्रीक कृष्णा, जे बुलो अबाराम साविर की जे, हम हमेशा संस्कार भावना रखते हैं और हम हमेशा अच्छी सोच रखते हैं, तबी तो हम हमेशा अच्छी मेहनत करके बड़े बड़े वीडियो बना देते हैं, जब इंसान बड़ी बड़ी बात कर सकते हैं, बट जब कैमरे के सामने चेहरा जाता है, सब कुछे, डर के मारे सब कुछ बोल जाता है, और हम कैमरे के सामने जाते हैं, अच्छे से अच्छे विचारा में बहुत सारे बड़े बड़े वीडियो बना देते हैं, क्योंकि जो इंसान का दिल साफ है, भावना सा साफ है वही इंसान कैमेरे के सामने बात कर सकते हैं 20-35 मिनिट ते क्योंकि जिस इंसान की कि अपनी याददस्त की कमी है वह कभी भी वीडियो के सामने बोल नहीं सकते हैं चार-पांच मिनिट के अंदरी वो रुक रुक कर बोलने सुरू हो जाएगा और जब हम मैनत करके हमारी दिल की भावना से अच्छी सोच विचार के माध्यम से हम बहुत बड़े-बड़े वीडियो बना देते हैं क्योंकि जैसा अच्छार विचार रखेंगे वैसा ही आपका कारिय होने वाला है इसलिए हम हमेसा मैनत करते हैं और हम सच्छी भावना हमेसा दिल के अंदर रखते हैं इसलिए तो मेरे प्यारे भाया और बैनों के लिए इतने बड़े-बड़े वीडियो हम बनाते हैं क्योंकि ये छोटी सी जिन्दगी है जैसा हम करम करेंगे वैसा ही फल मिलने वाला है जो इंसान पैसे के उपर अपने परिवार को बड़े-बड़े फाइप इसलिए होटलों के अंदर जिज्जा करके रखेंगे और बड़ी-बड़ी बाते करेंगे वो परिवार कभी भी सपलता नहीं आसिल कर सकता है क्योंकि उसके पैसों के गमण में वो सिरफ मौज मस्ती कर सकता है बढ़ वो किसी का भी सयोग नहीं क खाता है जब उसके सामने कोई भी बुका इंसान आता है तो उसको भी वो खाना किला देते हैं और जो इंसान बड़े-बड़े अरब अपती हैं एक एक रोटी मांगा तो भी वो देने वाला देने के लिए इंकार कर देते हैं क्योंकि अमीर और गरीब की यही है फरक्त इस जैसी आप करनी है वैसी ही आप का करम आपके कारिय भरने वाले हैं और जब ये इतना बड़ा हम wszyscy बना देते हैं तो भोहां का भी नाम ह्यादार आजाते जैसे मेरी मालक की दुकान ने सब लोगों का काता, मेरे माले की दुकान में सब लोगों का खाता, जैसा जैसा करम करोगे, वैसा ही आप तड़कना पड़ेगा जिन्दगी में, जैसा ही आपके परीवार में, जैसा ही आप अपने परीवार में सोच विचार रखोगे वैसा ही अपनाओगे जो जो घरीब इंसान हैं हमें सामान मर्यादा इजित में रहते हैं और जो जो बड़े-बड़े पेशां वाले होते हैं उसके गरा में कभी इजित नहीं हो सकती हैं क्यांकि वो पैसा के गमंडवे रहते हैं मान मर्यादा नहीं है वहाँ पर कभी जाना नहीं है हमेशा जिनकी में जीना है सफर्दा पानी है हमेशा अच्छ परिवार में संसकार दिखाएंगे तबी आपके परिवार सफ़र हो सकेंगे यदि आप परिवार के अंदर बुरा विचार रखेंगे तो आपके परिवार में सफलता कैसे पाएंगे जैसे अचार विचार रहेंगा परिवार में वैसा ही कारिय होने वाला है सोच बदलो तब ही तो परिवार में सवाव बदलने वाला है और जिन्दगी में सकॉल्टा पानी है और पड़िवार का नाम रोसन करना है तो सबसे पहले संसकार के अंदर जीना ही पड़ेगा और यदि आप पैसाओं के गमंड में गराओं के अंदर नपरत से रहोगे और दुकानों के अंदर बुला बुला करके वेपार ऐसे ऐसे बैटे हैं आजकर दुन्या दारी में पैसाओं के लिए बरिवार को भी बाड़े पे छोड़ देते हैं ऐसे भी मैंने देखे हैं मेरे आँखां से मैं रोज देख रहा हूँ क्योंकि उस लोगों को सिर्फ और सिर्फ पैसे के अंदर लगे हैं और ऐसे गराओं के अंदर कोई मान मर्यादा इजित कुछ भी नहीं है उस लोगों को सिर्फ और सिर्फ पैसे की पड़ी हैं और ऐसे इंसानां से बात भी करना गलत है ऐसे इंसानों से मैं हमेशा चार कदम धूर रहता हूँ सांती से जीना चाहता हूँ और आप लोगों को ये बात बोलने के लिए बोला था कि आप भी ऐसा वह वर दुनियादारी किसी के साथ में ऐसा ना करे हमेशा जिस अपने अपने नसीब में लिखा है वो मिल जाएगा जहां पर ही है सांती से जीना सिको संसकार से जीना सिको तभी आप लोगों की जिन्ती में सपलता पा सकते हैं और करपया करके वीडियो कम से कम 40-50 लोगों के साथ में सेर कीजिए तभी उस लोगों का भी परिवार में सपलता पा सकते हैं संसकार के अंदर नहीं तो ऐसे ही गली-गली में बढ़कोगे इसलिए आप लोगों को विच्छतावने देदेता हूं जैसा आप परिवार में संदेश फ्यलाएंगे वैसा ही परिवार अच्छे होने वाले हैं और यदि आप संदेश बूरे फ्यलाएंगे तो परिवार में बूरा परिवार पड़ने वला ही है जैहिन जैवार वंदे माध्राव